हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आसा करता हूँ आप लोग ठीक होंगे तो मेरा नाम है दीपा और मैं स्वागत करता हूँ आपका आपके प्यारे चैनल दीपा बायलो जी क्लासेस में तो दोस्तों आज हम देखें इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जो की स्टेट है और देखें इस स्टेट एलिजबिलिटी टेस्ट की खास बात यह है कि इसमें जो है डिफेंट स्टेट सें तो नौर्थ इस्ट के शिक्स टू सेवन स्टेट से बूर सबका में अगर आपका कोई भी असिस्टेम प्रोफेसर की वेकेंसी निकलती है तो अगर आपने स्ट स्टेट एलिजबिलिटी टेस्ट इस एक्जाम को कॉलिफाई किया है तो आप जो है असिस्टेम प्रोफेसर की वेकेंसी के लिए एपलाई कर सकते हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आ seven states आती है उन सबका ये combined state eligibility test 2021 हो रहा है तो अगर उन state में अगर कोई भी assistant professor की vacancy निकलती है तो अगर आपने state eligibility test को qualify किया है तो आप directly assistant professor के लिए apply कर सकते हैं और आप उसके लिए eligible हो जाएंगे यहाँ पर आपके पास CSR या UGC नहीं है तब भी कोई बात नहीं है आपके पास अगर state eligibility test आपने qualify किया है तो आप उसके लिए directly apply कर सकते हैं तो देखिए ये जो set का exam है ये हुगा आसम तो इसे जो conduct करा रहा है वो SLET Sled Commission आसम है जो exam यहाँ पर होगा वो आपका होगा रहेगा 14 February 2021 संडे को तो यहाँ पर देखिए exam date इन्होंने mention कर दी है इसके साथ इन्होंने बताया कि इसमें जो subject आएंगे वो almost 25 subject यानि almost जितने भी subject 25 subject इन्होंने mention किये तो इन 25 subject के लिए Sled का exam जो होगा तो आप जिस भी subject के लिए apply करना चाहते हैं आप उसके लिए apply कर सकते हैं तो इसमें देखिए आपका जो fee payment रहेगा वो रहेगा bank चलान के form में ठीक तो देखिए आपको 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 बैंक चलान जो जो वो generate करना पड़ेगा और उसके पाद जो आपको print out लेना पड़ेगा चलान का और आपको directly जो वो उसका payment करना पड़ेगा ठीक है तो bank में जाके ठीक है तो देखिए तब website will be operating from 20 October तो ये जो online application वो start हो चुक है 20 October 2022 और जो इसकी last date रहेगी online application की वो रहेगी 14 December 2020 ठीक है और जो fee deposition की date रहेगी वो रहेगी 16 December 2020 ठीक है तो देखिए आप मैंने आपका important dates भी discuss कली जैसे 20 October को अलड़ी जो form इसका start हो चुका है और जो last date 14 December रहेगी और जो fee payment की last date रहेगी वो रहेगी 16 December 2020 अब हम देख लेते हैं इस important notification को तो देखिए ये जो notification है Sled Commission असाम है और इसने देखिए ये जो information बोची और आप देख सकते हैं ये आपको directly जो है sletany.org पर मिल जाएगा तो ये दो website यहाँ पर है आप उस पर login करके वहाँ पर website पर जाके जो है आप इसका जो notification है या बोची और है वो आप देख सकते हैं तो देखिए यहाँ पर इन्होंने mention किया है कि its member state at present यानि कि आसाम, अधुनाचपदेश, मिजोरम, मनिपूर, मेगाले, सिक्की में तरिवपूरा तो देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो दॉट इसमें उस 7 states आती है अगर यहाँ पर कहीं पर भी अगर असिस्टन प्रोफेसर की vacancies निकलती है किसी भी university में या किसी भी colleges में इन states में तो अगर आपने state qualify कर रखा है state level eligibility test आपने qualify कर रखा है तो directly आप जो असिस्टन प्रोफेसर के यहाँ पर eligible हो जाएंगे यहाँ पर आगर आपके पास CSIR या UGC net नहीं है तब भी कोई बात नहीं है लेकिन अगर आपने slate का exam qualify किया है तो directly आप जो है इसके लिए apply कर सकते हैं ठीक है तो देखी eligibility के बात के है तो आपका आपने master degree होना चाहिए अप concerned subject में जिस भी subject में आप जो इस्लेट का apply करना चाहते है आप life science में करना चाहते है तो आपका MSC वो life science में होना चाहिए ठीक है अगर आप जो है किसी और subject में इंगलिस में है या हिंदी में है तो आपका master degree होना चाहिए वो particular subject में होना चाहिए साथी साथ जो है आपका minimum 50% math जो है वो आपका PG degree में होना चाहिए ठीक है तो यह कुछ important like points तो मैंने आपके discuss कर लिए है और भी देख लेते हैं important points तो देखें यहाँ पर जो है test आपका sled का होगा वो इतने subject में होगा almost 25 subjects में होगा तो देखें आपका sled का exam होगा यह almost 25 subjects में होगा ठीक है तो आप जिस भी subject के लिए apply करना चाहते हैं आप उस particular subject के लिए apply कर सकते हैं अब बात कर लोते हैं test center की दो देखिए यह तो test center है यह भी आपे mention कर रखें for example देखे गुवाटी उनिवर्सटी डलबरगा उनिवर्सटी तेजपुर उनिवर्सटी असाम उनिवर्सटी मानिपुर उनिवर्सटी राजियु गांदी center university तेविपुरा उनिवर्सटी सिक्किम गौवर्नेंट कॉले मिजोरम उनिवर्सटी तो देखे इतने center है 1,2,3,4,5,6,7,8,9 total 9 center जो है वो यहाँ पे बनाए गहे हैं और आपको जो है इमें से किसी भी 9 center में जो भी आपके घर के पास हो आप उसके वहाँ पी जाके जो है इस लेट का exam दे सकते हैं अब हम बात कर लेते हैं चेंडों test center की तो देखिए application for change of test center plain paper will be received by a sled commission within seven days of the last date of submission of form मतलब आपने बाई mistake जो है test center मतल दिया है गलती से लिक गया है तो आप जो है seven working days पे of the last date of submission of form आपको जो है 300 rupees का जो है charge fee देना पड़ा है center को change करने के लिए तो आपको 300 rupees का payment करना पड़ा है उसके बाद जो है आप जो है अपना जो test center वो change कर सकते हैं लेकिन आपको जो क्या है seven working days of last date of submission of form ठीक है तो seven days के अंदर ही आपको जो है अपना जो center change fee है वो उसके साथ जो है आप जो है अपना जो application है वो change करने के लिए आपको plain paper पे जो है slash commission office को लिखना होगा ठीक है अब आप करें डिजाइन आप आई की तो अगर आप बात करें slabbers की तो slabber जो है वो रहेगा as per UGC CSIR ठीक है जो भी CSIR UGC का slabbers से वही same slabbers इसके लिए भी रहेगा अब बात करतें scheme of test की तो यहाँ पर देखें test will consist of two paper तो देखिए आप दो paper रहेंगे आपके all the two paper will have only objective तो यहाँ पर question जो pattern रहेगा वो आपका objective रहेगा option और pattern अगर हम बात करें एक का तो multiple choice रहेगा be matching रहेगा SSN reasoning रहेगा डी true and false रहेगा ठीक है अब देखिए तो test होगा वो आपका two different session में होगा first session second session first session में रहेगा 100 marks का यहाँ पर number of question 50 questions रहेंगे रहेगा यहाँ पर आपको time मिलेगा वो टू आवर के मिलेगा और यहाँ पर आपको टाइम मिलेगा वो टू आवर के मिलेगा और यहाँ टाइम भी mention कर रहेगा 11.30 a.m. to 1.30 p.m. ठीक है अब बात करते पेपर बन तो पेपर बन में आपका जो general subject रहेंगे और each question will be having two marks और यहाँ पर अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपको कोई भी negative marking mention नहीं की रखी है ठीक है तो अब हम देख लेटे कुछ और important points तो देखिए जैसे मैंने आपको बता यहाँ पर कोई यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर कर सकते हैं ठीक है उसके साथ इन्होंने बताया है कि अप्लाइ करने स्पहले आपको जो है अपने आपको आपको बताया है इन्होंने अगर आपको जब आप अपना जो अप्लिकेशन फॉर्म समिट करेंगे तो उसके पाइड चालान जन्यक होगा और इस चालान को आपको जो आपको जो हैं किसी भी बैंक ब्रांच में जाके जो है पे करना है उसके बाद 24-48 आवर के अंदर जाके आपका फी पेमेंट जो है कंफर्म कर दिया जाएगा और आपका जो है जो फॉर्दर फॉर्म जो सब्मिट करना होगा वो आप कर सकते हैं लेकिन फी पेमेंट मस्ट है अगर आप फ जेत बैंक ऑफ इंडिया ब्रांच ठीक है तो एप्लिकेशन फॉर्म को कंप्लीट करने के बाद आपको क्या करना है कि अपना जो एप्लिकेशन फी है वो पेमेंट करना है उसका उसके बार आपको प्रिंट आउट लेना एप्लिकेशन फॉर्म का after two days from the day of deposit of fee क्यों कि यह दो दिन लेते हैं आपका जो fee confirmation करने के लिए कि आपने update होने में system में तो इसलिए one to two days का ये gap रखते हैं ताकि जो भी आपका जो transition ID वो सारी जो है official website पे update हो जाए ठीक है आप देखे बात करें age limit और number of chances की तो यहाँ पे कोई बी age limit नहीं है आप किसी भी year के like age आपके क्या भी हो चाहे 35 हो चाहे 40 हो चाहे 45 year आप किसी भी age के हो आप इसके लिए apply कर सकते हैं और यहाँ पे जो है number of chances के अगर बात करें तो आपको यहाँ पे जो है number of chances भी unlimited दे रखे हैं तो आप कभी भी कितने भी chances आप ले सकते हैं select के exam के लिए ठीक है अब देख लेते कुछ और important point देखें आप कुछ important होने बोला है जैसे कि आपको कोई भी calculator नहीं लेना lock table कुछ नहीं allowed रहेगा वहाँ पे आपको और जो exam होगा वो रहेगा आपका computer based test ठीक है और अम्बय बात को होगा admit card की तो admit card जो आपको है I think maybe 7 to 14 days के अंदर के before जो है आपको available हो जाएगा select की official website पे almost 7 to 14 days पहले जी exam से आपका जो admit card है वो आपको हमापे available हो जाएगा आप देखिए हम बात कर लेते हैं fee की तो देखिए अगर आप general category से बिलॉंग करते हैं तो आपको आपको 1200 रुपीज का जो एक fee payment करना पड़ेगा यान इस चालान की form में अगर आप OBC non chemi layer से बिलॉंग करते हैं तो आपको 150 रुपीज अगर आप SCHTC से बिलॉंग करते हैं तो 1000 रुपीज अगर आप particular university में कोई भी doubt है तो आप जो है इन numbers पर call करके जो है अपना क्योरी जान सकते हैं तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like और share जरू करें अगर आपने चैनल पर नह है तो चैनल को subscribe करें भीना ना जाएं तो चली मिलते हैं हमारे एगले वीडियो में till then take care बाए बाए